आज मंगलवार है।
जाने मेरी जाने मन bachpan ka pyaar मेरा भूल नहीं जाना रे सस्सा मेरा प्यार है जान तुझे किया
तो एक पुरानी storytime वीडियो में मैंने तुम्हें मेरे bachpan ka pyaar एट्थ क्लास वाली गर्लफ्रेंड काजू कतली के बारे में बताया था। आज थोड़ी सी और स्टोरी सुनाने वाला हूं मैं तुम्हें मेरी और काजू कतली की, जिसके बाद तुम डेफिनेटली बोलोगे निश्चय भाई तुम क्या नमूना था यार, क्या नमूना था। मतलब बचपन में ना कार्टून था मैं पूरा।
वो तो तू अभी भी है।
गजब बेइज्जती है।
तो ये बात है जब काजू कतली ने मुझे प्रपोज करा था उससे दो हफ्ते पहले की। हाँ बाय the way मैंने ये चीज़ पहले भी बताई है कि काजू कतली ने मुझे प्रपोज करा था। मैं वैसे भी कर ही नहीं सकता था क्योंकि मैं बहुत बड़ा फट्टू था। मैं इतना ज़्यादा शाय, इतना ऑकवर्ड, इतना इंट्रोवर्टेड था कि लड़कियों से बात करना तो दूर की बात है, कोई लड़की अगर मेरे को आके सामने से हाय भी बोल देना तो मैं ओके।
हाय। ओके।
<laughs> I was very भोंदू। एंड इस दिन से पहले तक काजू कतली और मेरे बीच में सिर्फ पता है कितनी इंटरेक्शन हुई है। वो चार सीट अगर छोड़ के बैठती थी तो मैं ऐसे घूम के देखता था और वो मैं देखता था वो मेरी तरफ ही देख रही है और मैं ऐसे कांप जाता था भाई, पैर ऐसा हिलने लग जाते थे मेरे के, हाय राम मुझे ही देख रही है, बाप रे अब क्या होगा। <laughs> वो मेरे पास आई लंच ब्रेक में एंड she told me कि उसका बर्थडे है दो दिन बाद एंड she wants कि मैं उसके बर्थडे पे आऊं। एंड आई वाज लाइक एक सेकेंड, मैं, तू मुझे बुला रही है, तू तू, तू सच में मुझे बुला रही है, पर तेरी मेरी तो आज से पहले स्कूल में कभी कोई बातचीत भी नहीं हुई एंड तू चाहती है मैं तेरे बर्थडे पे आऊं, आर यू श्योर? श्योर पक्का ना? बोले हाँ तू आई हो, मेरा भाई भी होगा वहां पे और बाकी स्कूल के फ्रेंड्स वगैरह होंगे तो कोई टेंशन नहीं है। मैंने कहा ठीक है, अब तूने बुलाया अब तो जाना पड़ेगा।
मेरे को जाना पड़ेगा।
काजू कतली का बर्थडे वाला दिन आया, मैं सज धज के तैयार होके काला चश्मा लगा के, वो भी रात में, उसके घर पे पहुंचा। उसने दरवाजा खोला और मेरे को देख के कहती है रात में काला चश्मा? एंड आई वाज लाइक या why not. <laughs> हग दिया भाई।
इतनी छोटी सी बात पे हक दिए बे।
उसने बोला घर के अंदर आइए। मैं घर के अंदर गया, वहां पे देखता हूँ पंद्रह लड़कियां, कोई लड़का नहीं, सिर्फ लड़कियां बैठी हुई हैं, सारी उसकी स्कूल की दोस्त। आई वाज लाइक एक सेकेंड, ये तेरे बर्थडे की पार्टी चल रही है या महिला सम्मेलन? अरे इतनी स्त्रियां क्यों इकट्ठी कर रखी है यार मेरे, और करनी थी तो मुझे क्यों बुलाया रे बावली, <laughs> मैं क्या करूंगा यहाँ पे इन सब के बीच में। और वो सारी लड़कियां ऐसा झुंड बना के बैठी हुई हैं और मुझे घूर रही हैं और मैं चश्मा लगा के, भाई घर के अंदर चश्मा लगा के बैठा हूँ। पहले तो सिर्फ यही सोच के आया था कि चश्मा वहां जाके उतार दूंगा, अभी भाई चश्मा हो गया इज्जत की बात, चश्मा पहना हुआ है मैंने और नीचे देख रहा हूँ और सारी लड़कियां एक एक करके हर एक टॉन्ट मार रही है, घर के अंदर क्या बहुत ज्यादा धूप पड़ रही है, घर के अंदर क्या बहुत ज्यादा धूप पड़ रही है। मैंने कहा अरे धूप नहीं पड़ रही है, मुझे फ्लू हो गया है आंख में, मैं, मैं ना अब उतार ही नहीं सकता चश्मा, मैं चश्मा उतारूंगा तो तुम सबको फ्लू ना हो जाए, तुम सबकी सेफ्टी के लिए चश्मा पहन के बैठा हुआ हूं मैं। <laughs> अरे भाई अब अभी भाई समझ ही नहीं आ रहा, चश्मा उतार के इन सब की आंखों में देखूं कैसे, इससे बेटर है चश्मा पहन के रखता हूँ, नीचे तो देख पाऊंगा। पर इतना काफी नहीं था मेरे जले पे नमक छिड़कने के लिए। थोड़ी देर के बाद काजू कतली अपनी पेट स्क्विरल ले आई सबको दिखाने के लिए। पेट कुत्ता और पेट बिल्ली तो सुना था, पेट स्क्विरल, और मेरे मुंह के सामने रख के मुझसे पूछ रही है कैसा है, प्यारा है ना? लाइक आ बहुत अच्छा है, पर मेरे से थोड़ा दूर करो इसको। अरे मैं डरपोक होता था भाई, मेरे को ये पेट्स वगैरह से बहुत ज्यादा डर लगता था। वो पेट स्क्विरल देख के मैं उसको हाँ हाँ इसको मेरे से दूर रखो दूर रखो, और सारी लड़कियां मुझ पे हंस रही है, साला और झंड हुई मेरी। बस इससे ज्यादा इंसल्ट मेरा कोमल मुलायम दिल और सहन ना कर पाता। तो मैं बाथरूम में गया और वो उस जमाने में वो सोनी एरिक्सन का फ्लिप वाला फोन होता था मेरे पास, उससे मैंने पापा को फोन मिलाया, पापा मुझे ले जाओ, मैं कहाँ फंस गया। <laughs> और बाहर जाके मैं काजू कतली को कहता हूँ I am sorry Kaju Katli, I have got to finish some important work, I will see you tomorrow in school, bye, I got to go. और मैं भाग गया, मैं लिटरली उसके घर से भाग गया। भागते भागते भी मैंने चश्मा नहीं उतारा बाय the way, <laughs> भाई कतई नमूना था मैं। एनीवेज एक बहुत ही दुखद दिन मेरी जिंदगी का यहाँ पे खत्म हुआ। अब इस दिन के ग्यारह दिन के बाद मेरी मैथ्स की ट्यूशन चल रही होती है एंड मेरे को अचानक से मेरे फोन पे एक टेक्स्ट आता है टी, वो भी एकदम रैंडम अननोन नंबर से। तो मैंने उस पर रिप्लाई बैक करा who is this, and सामने से रिस्पॉन्स आता है hi this is Kaju Katli, sorry गलती से सेंड हो गया। एंड आई वाज लाइक एक सेकंड, तेरे पास मेरा नंबर कैसे आया? एंड मेरी मैथ्स की ट्यूशन चल रही है, मैं कॉपी के नीचे रख के फोन अपना मस्त चैटिंग कर रहा हूँ। आधे घंटे हमारी चैटिंग हुए जा रही है हुए जा रही है एंड आधे घंटे के बाद एकदम से एक मैसेज आता है I love you. And I was like रुक जा, stop right there, same, you love me, same, done, हो गया, खत्म, tata, final, bye bye, good bye, हो गई, बन गई तू गर्लफ्रेंड। उसके मैसेज की बस आने की देर थी, मैसेज आते ही सेम टू सेम हो गया भाई, डन हो गया। शाम को उसने बोला कि मार्केट के पास मिलने के लिए आ जाओ। आई वाज लाइक वाओ, मेरी लाइफ की First Date भाई, रेडी वेडी ओके, मैं पहुंच गया। अब आठवीं कक्षा का निब्बा निश्चय वहां पे काजू कतली का इंतजार कर रहा है एंड वो सामने दिखती है मेरे को चलते आते हुए काजू कतली।
देखा जो तुझे यार दिल में बजी गिटार।
वो जो दिल में टनन टनन गिटार बज रहा था ना, एकदम से वो भौ भौ बजने लग गया, क्योंकि काजू कतली अपने साथ लेके आ रही थी अपना pet dog. I was like अबे तेरे पास तो पेट स्क्विरल होती थी, पेट डॉग भी है? कह रही है हाँ मेरे पास तो दोनों है। मैंने कहा अरे तो दोनों है तो मतलब तू हर जगह इनको साथ लेके घूमेगी, चिड़ियाघर खोल ले पूरा। पंद्रह मिनट हम वहां मार्केट में खड़े रहे और पंद्रह मिनट तक उसका कुत्ता बस मेरे को गुस्से से गुर्राता हुआ देखी जा रहा है कि अब काट दूंगा, अब काट दूंगा, साले मेरी मालकिन से दूर रहा, अब काट दूंगा। I was like Kaju Katli तू घर जा, मैं घर जाता हूं, वरना ये आज मेरे को काट के ही दम लेगा। और एक बारी को मैंने उसके कुत्ते को फिर इग्नोर कर दिया था। वहां से मेरे अपार्टमेंट का एक लड़का स्कूटी पे निकल रहा था, उसने मेरे को देख लिया और मेरे को देख के ऐसे तिरछी नजर दे रहा था कि अब बताऊंगा बेटा, सबको बताऊंगा। उसके पीछे अलग भागना पड़ा मेरे को अपार्टमेंट तक के भाई किसी को मत बताइयो।
भाई बड़ी खराब, इतनी बुरी so called First Date. Anyways, इसके बाद पांच महीने तक तो सब कुछ नॉर्मल था। पांच महीने के बाद हमारी मैथ्स टीचर को मेरे और काजू कतली के बारे में पता चल गया और उन्होंने घर पे सारी पोल खोल दी। और फिर उसके बाद मम्मी ने काफ़ी धुनाई करी मेरी। <laughs> मैं, मेरे को बहुत पिटाई पड़ी, लेकिन फिर भी चोरी छुप के चीज़ें चलती रही। ऑलमोस्ट छः महीने हो चुके थे रिलेशनशिप को एंड काजू कतली जो है वो बस से घर जाती थी एंड मैं सेल्फ स्टूडेंट होता था। तो वो बस से जा रही थी एंड मैं नीचे खड़ा हुआ था एंड उसने एक लेटर फेंका मेरे लिए एंड उसने ऊपर से चिल्ला के बोला कि ये लेटर को पढ़ लियो। मैं बहुत ही शातिर, पहले मैंने वेट करा कि उसकी बस चली जाए, उसके बाद मैंने आराम से लेटर उठाया। अब मुझे पता था लेटर उठाते ही कि इसके अंदर उसने ब्रेकअप के बारे में लिखा हुआ है, क्योंकि हमारे बीच में चीजें अब उतनी अच्छी तो चल नहीं रही थी। मैंने देखा अंदर उसने आठ से दस हजार लेटर्स का पता नहीं क्या पूरा भयंकर ऐसे लिखा हुआ है, जिसकी लास्ट लाइन में उसने लिखा हुआ है ब्रेकअप। मैंने सिर्फ वो लास्ट लाइन पढ़ी और लेटर को फाड़ दिया और वहीं पे फेंक दिया। अगले दिन मैं स्कूल गया, उसने मेरे से पूछा तूने लेटर पढ़ा? मैंने कहा नहीं, एक्चुअली जब तूने वो लेटर फेंका ना, मैं जैसे ही उठाने लगा वो हवा से वो गाड़ी के नीचे चला गया और फिर मैं उसके नीचे गया जैसे ही उसको उठाने के लिए तो वो और आगे आगे उड़ते हुए गया, उसके बाद वो मेरे को मिला ही नहीं। यार तूने उसमें क्या लिखा था? वो मुंह पे बोल ही नहीं पाई और मेरी इस टैक्टिक की वजह से हमारा रिलेशनशिप दो महीने और चल गया। <laughs> लेकिन उसके बाद फिर फाइनली ब्रेकअप हो ही गया क्योंकि वो आउट ऑफ इंडिया चली गई। लेकिन मैं बहुत बड़ा नमूना था, बहुत बड़े वाला नमूना कसम से। एनीवेज, आई होप आपको ये नमूनगिरी मेरी जो है पसंद आई हो। अगर आपके साथ ऐसा कुछ हुआ है, if you relate with this, तो कमेंट्स में जरूर बताना। I will be reading your stories. And अगर स्टोरी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक भी कर देना। मेरी तबीयत थोड़ी सी खराब थी इसलिए शायद मेरी आवाज़ थोड़ी सी अजीब सी लग रही होगी, काम चला लेना। I will see you guys in the next video. तब तक के लिए thanks for watching.
Goodbye to the people who trusted me. Goodbye, goodbye to everybody.